जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर सुदर्शन जी से संबंधित। तो वीडियो पूरा अवश्य देखना है, यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है सुदर्शन जी से संबंधित, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप डाउनलोड कर लें, यहाँ पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स है और हिन्दी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप, यहाँ पर 2020 टेस्ट सीरीज करवाई जाती है फ्री, तो इससे भी अवश्य जुड़ें। तो आप जो है self study classes app download करें प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी में लग जाएं। सुदर्शन जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा सुदर्शन का मूल नाम क्या था। इनका मूल नाम बताना प्यारेलाल, बद्रीनाथ या भोलानाथ या गोसाई दत्त। तो इनका मूल नाम है बद्रीनाथ, आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो है, सुदर्शन किस कथा धारा के कहानीकार माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, सुदर्शन किस कथा धारा की कहानीकार माने जाते हैं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है प्रेमचंद परंपरा, यानी कि विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। सुदर्शन का जन्म कब हुआ? क्वेश्चन नंबर आपका तीन है, महत्वपूर्ण है और आपका यहाँ पर सही आंसर है सुदर्शन जी का जो जन्म हुआ था वह कब हुआ था, तो आपका राइट आंसर है अठारह सौ पंचानवे ईस्वी आपका सही आंसर है। सुदर्शन की अधिकतर कहानियां किस शैली में हैं? ऐतिहासिक हैं, वर्णनात्मक हैं, आत्मकथात्मक हैं या किस्सा गोई हैं? तो इनकी अधिकतर कहानियां किस शैली में हैं? तो आपका राइट आंसर है वर्णनात्मक, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। सुदर्शन की प्रसिद्ध कहानी हार की जीत कब प्रकाशित हुई थी? 1935, 1931, 1922, 1927। तो आपका सही आंसर है इसमें विकल्प नंबर बी बता रहा है, विकल्प नंबर बी यानी कि 1922। कहीं कहीं आपके लिए जो है 1920 भी मिलेगा, तो यहाँ पर विकल्प में 20 नहीं था, 1922 है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन नंबर छह पूछा है कि सुदर्शन की प्रसिद्ध कहानी हार की जीत किस पत्रिका में प्रकाशित हुई थी? माधुरी में, हंस में, जागरण में, इंदु में। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छः है और छः का राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर? माधुरी। सुदर्शन की प्रसिद्ध कहानी हार की जीत किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? माधुरी। क्वेश्चन नंबर आपका सात पूछा है, एथेंस का सत्यार्थी कहानी की रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर सात है और सात का राइट आंसर है अज्ञेय, जैनेन्द्र कुमार, या फिर अगला विकल्प आपका यहाँ पर दिया गया है सुदर्शन या यशपाल। तो आपका सही आंसर है क्या राइट आंसर? एथेंस का सत्यार्थी कहानी के जो रचयिता हैं वह सुदर्शन है। इनमें से कौन सी कहानी सुदर्शन की नहीं है? नहीं पूछा है आपसे क्वेश्चन नंबर आठ में, तो आठ का राइट आंसर है क्या है सही आंसर आठ का? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, दूध के कार्ड आपका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सा कहानी संग्रह सुदर्शन का नहीं है? नहीं यहाँ पर भी पूछा है, पनघट, नगीना, राजीव और भाभी या झरोखी। तो आपका सही आंसर है राजीव और भाभी, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। इनमें से कौन सा उपन्यास सुदर्शन का नहीं है? नहीं पूछा है उपन्यास, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है नहीं में हो जाएगा देहाती देवता आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, इनमें से कौन सा नाटक सुदर्शन का नहीं है? अंजना, भाग्यचक्र, सिकंदर या स्वर्ण स्वर्ण बिहान। तो स्वर्ण बिहान जो है नाटक है सुदर्शन का नहीं है, विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा। सुदर्शन की मृत्यु कब हुई? क्वेश्चन नंबर बारह है और बारह का राइट आंसर है सुदर्शन की मृत्यु कब हुई? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक राइट आंसर है सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका तेरह है, नगीना कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष क्या है? क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का राइट आंसर यहाँ पर बताना है। नगीना काव्य संग्रह, सॉरी कहानी संग्रह है और इसका जो प्रकाशन वर्ष है वह क्या है? तो 1933, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, पनघट कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष क्या है? क्वेश्चन नंबर चौदह का सभी लोग आंसर बताएंगे। पनघट कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष पूछा है आपसे क्वेश्चन नंबर चौदह में और आपका यहाँ पर सही आंसर है उन्नीस सौ उनतालीस में आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर एक सही आंसर है, पनघट कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस है। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखे सुदर्शन जी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। कैसा लगा ये वीडियो का आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कर लें, जहां पर आपके लिए हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स उपलब्ध है। हिन्दी साहित्य की जो है यहां पर टेस्ट सीरीज करवाई जाती है आपके लिए फ्री 2020 टेस्ट सीरीज। सप्ताह में दो दिन ये टेस्ट सीरीज होती है, फ्री होती है। तो आपके लिए क्या करना है, self study classes app download करना है प्ले स्टोर से और यहाँ से आप जो भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं वह कोर्स परचेस करें और आप जो है इस टेस्ट सीरीज में भी अवश्य जुड़ें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये अपनी सरसा पब्लिकेशन की बुक है वस्तुनिष्ठ कविमाला वस्तुनिष्ठ की। और सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।